आज से ठीक चार महीने पीछे थिएटर में 2023 की अभी तक की सबसे बड़ी फिल्म आई थी शाहरुख खान साहब का कमबैक पठान, जिसने बॉक्स ऑफिस की शक्ल बदल के रख दी। बट एक शिकायत मुझे उस वक्त भी थी और आज भी है खुद शाहरुख खान से, पठान के साथ जवान का teaser क्यों नहीं डाला आपने? छोटा सा अनाउंसमेंट जो बाद में आया वो पहले आता विथ पठान, तो शायद जवान के बराबर खड़ी होने वाली कोई दूसरी फिल्म बचती ही नहीं इस साल। ऐसा हाइट मिल जाता उसको। देखने जाओ पठान, वापस लेके लौटो जवान, एक तीर दो निशाने। इसमें क्या नुकसान था बताइए? बट किसी एक की गलती दूसरे को सीखने का मौका देती है। इस कहावत का राइटर मैं हूँ। अब समझाता हूँ कि मैं ये किसके लिए बोला। prabhas की फिल्म आ रही है adipurush, तारीफ करो, मजे लो, गुस्सा करो, बट इसको इग्नोर कोई नहीं कर पाता। बस यही इस फिल्म की ताकत है गुरु। लेकिन फिल्म का सब्जेक्ट इतना सॉलिड और रिलेटेबल होने के बावजूद इसके teaser को मिला ठंडा ठंडा मिक्स रिस्पॉन्स। तो फिर पिछले 24 घंटों में ऐसा क्या हुआ सोशल मीडिया पे? 16 जून जब adipurush रिलीज होगी थिएटर में, लोग उस दिन को नेशनल prabhas डे घोषित करने की डिमांड कर रहे हैं, वो भी लगातार। अचानक से इतना बड़ा चेंज कैसे आया? देखो भाई, जून में हम लोग हमेशा से तैयार बैठे हैं adipurush के स्वागत के लिए, लेकिन ये किसी ने नहीं बताया कि वो अपने साथ एक दोस्त को लेकर आएगा और इस दोस्त का नाम है salaar. वो शब्द जो 2023 के कैलेंडर का कैलेंडर का पिछले चार पाँच महीनों में सबसे ज़्यादा सुनने को मिलेगा आपको, 100% कंफर्म टू मैं। जब के जी एफ थ्री का अनाउंसमेंट हिंट दिया था कुछ टाइम पहले फिल्म के मेकर ने तो salaar का जिक्र भी खूब किया था। जब थोड़े टाइम पहले जवान की रिलीज डेट सितंबर में रखी गई, तब भी लोगों ने सावधान किया, वहां पहले से ही salaar बैठी है, उससे टक्कर लेना थोड़ा खतरे वाला काम है, फिर चाहे आपका नाम शाहरुख खान ही क्यों ना हो। और अब फाइनली फिल्म के मेकर्स की तरफ से पहली चाल चली गई है। salaar को 2023 की सबसे बड़ी फिल्म बनाने के लिए अंदर से रिपोर्ट बाहर निकल रही है कि 16 जून को थिएटर में जब adipurush रिलीज होगी तो साथ में salaar की teaser भी अटैच किया जाएगा। prashanth neel, इस नाम को आप अपने दिमाग में अच्छे तरीके से संभाल के बिठा लो। ये बंदा इंडियन सिनेमा का गेम चेंजर साबित होगा। सिर्फ 100 करोड़ के जी एफ बनाकर 1200 करोड़ का बिजनेस कर लेना कोई मामूली बात नहीं। लाखों में एक फिल्म ऐसी बनती है और इसका क्रेडिट हमने यश के परफॉर्मेंस को दिया, ठीक उतना न ज़्यादा न कम डायरेक्टर prashanth neel को भी देना। अब जब इनके हाथों में prabhas जैसी न्यूक्लियर बॉम्ब आया है ना, तो ये बंदा रुकने नहीं वाला। के जी एफ सिर्फ शुरुआत थी, salaar उससे भी बड़ा धमाका करेगा। वैसे तो गूगल बाबा थोड़ा सा राज खोल दिया है। अब salaar की कास्ट सर्च करोगे तो उसमें ऑलरेडी रॉकी भाई अपडेट हो चुके हैं। मैं तो यही सोच रहा हूँ 16 जून को जब स्क्रीन पर salaar की teaser आएगा और एंड होने से ठीक 2-3 सेकेंड पहले गलती से अगर स्क्रीन पर यश की आवाज़ सुनाई जाती है prabhas के साथ, या फिर हल्का सा चेहरा दिख गया ना स्क्रीन पे, तो भाई ऐसा शोर मचेगा, ऐसा बवाल उठेगा कि इंडियन सिनेमा शायद पहले जैसा कभी नहीं रह पाएगा। salaar प्लस केजीएफ दोनों एक साथ बूम। prabhas हमेशा से पावरफुल वेपन रहे, बस गलत हाथों में चले गए तो दिवाली का फुस अनार बन जाते हैं। अब जब prashanth neel के हाथों में prabhas का रिमोट कंट्रोल होगा तो ये बंदा थिएटर को स्टेडियम में बदल देगा। adipurush को देखने के लिए लोग कितने सेटिस्फाई होंगे, इस बात पे मुझे अच्छा खासा डाउट है, अभी भी है, इस वक्त भी है, not sure. लेकिन salaar की teaser को देखने के बाद हम prabhas को कभी नहीं इग्नोर कर पाएंगे, इस बात का हंड्रेड परसेंट गारंटी है। salaar एक गेम चेंजर्स बनने वाला है मास सिनेमा के लिए। केजीएफ यूनिवर्स जो सिर्फ मेरा सपना एग्जैक्ट करता है, उसको हकीकत में बदल देगी ये फिल्म। आप फटाफट बताओ, ज़्यादा एक्साइटेड किस चीज़ के लिए हो, adipurush के दर्शन के लिए थिएटर में या फिर salaar की शुरुआत एक teaser के साथ? prabhas का कमबैक होगा नहीं होगा या फिर कैसी होना चाहिए? ये फिल्म के साथ teaser वाला आइडिया गुड या फिर बैड डिसीजन है, नीचे कमेंट में बोलो। बाकी वीडियो में कुछ अच्छा लगा है कुछ ख़राब, नीचे कमेंट में ज़रूर बताएं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टेक केयर, बाय बाय।